Haryana Congress में हालिया विवाद के बीच पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कांग्रेस सांसद कुमारी सैलजा का मजबूती से समर्थन किया है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में हुड्डा ने सैलजा पर की गई अभद्र टिप्पणी को मैनिपुलेटेड करार दिया और कहा कि कांग्रेस का कोई भी नेता या कार्यकर्ता ऐसी टिप्पणी नहीं कर सकता। उन्होंने जोर देकर कहा कि कुमारी सैलजा कांग्रेस की सम्मानित नेता है और उनकी पार्टी की बहन भी है। हुड्डा ने इस अवसर पर कहा कि समाज में और राजनीति में ऐसे गलत मानसिकता वालों के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। उन्होंने कहा, आज के समय में किसी के भी बयान को मैनिपुलेट करना आसान हो गया है, लेकिन समाज को बांटने वाली ऐसी हरकतें नाकाम रहेंगी। उन्होंने आरोप लगाया कि विपक्षी दल जानबूझकर समाज को जात पात के आधार पर बांटने की साजिश रच रहे हैं। हुड्डा ने आगे कहा कि हरियाणा की छत्तीस बिरादरी ऐसे किसी भी षड्यंत्र का हिस्सा नहीं बनेगी और राज्य में कांग्रेस की सरकार बनेगी। इस दौरान हुड्डा ने नाराज भाजपा नेता और पूर्व विधायक Om Prakash Bheri और उनके बेटे Vikram Kadian का कांग्रेस में स्वागत किया। उन्होंने कहा कि भाजपा ने पिछले दस सालों में हरियाणा को फिसड़ी बना दिया है, जबकि कांग्रेस के शासनकाल में हरियाणा देश के अग्रणी राज्यों में था। हुड्डा ने कहा, आज हरियाणा कानून व्यवस्था और प्रति व्यक्ति आय दोनों में पिछड़ गया है। भाजपा के पास गिनाने के लिए कोई उपलब्धि नहीं है। हुड्डा ने हाल ही में भाजपा के वरिष्ठ नेता और पूर्व गृह मंत्री Anil Vij के साथ हो रही कथित जातियों पर भी टिप्पणी की। उन्होंने कहा कि विज के साथ भाजपा में पहले भी अन्याय हुआ है और आगे भी कोई उम्मीद नहीं है। विज की मुख्यमंत्री पद की दावेदारी पर बोलते हुए उन्होंने कहा कि इससे भाजपा में चल रही अंदरूनी राजनीति का खुलासा होता है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान हुड्डा ने कांग्रेस की सीएम पद की नीति को स्पष्ट करते हुए कहा कि कांग्रेस में मुख्यमंत्री वही बनेगा जिसे विधायक चुनेंगे। Ashok Tanwar द्वारा किए गए विवादित बयान पर हुड्डा ने कहा, अब वे ऐसी बातें कर रहे हैं जब उन्हें पहले ये बातें करनी चाहिए थी। अंत में हुड्डा ने भाजपा की सरकार पर हरियाणा की पहलवान बेटियों को न्याय न दिलाने का आरोप भी लगाया। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार ने न केवल कानून व्यवस्था बिगाड़ी है, बल्कि राज्य को विकास की राह से भी भटका दिया है।